palmistry का एक और वीडियो हिंदी में, यहाँ पे हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर हैंड के बारे में। पहले एक दो मिनट मैं आपसे वो बोलूँगा जो एकदम झूठ है, जैसे कई लोग बोलते हैं। ये देखिए यहाँ पे कितना अच्छा हाथ है, इस हाथ पे एम का साइन है। एम का साइन होते ही ये व्यक्ति लखपति हो जाएगा और बस इसके सोचने मात्र देर है। जब ये चाहेगा और ज़्यादा इसका जो सक्सेस आएगा वो करीब चालीस उम्र की बाद के पे आएगा और उसके आने के बाद तो इसके पास इतना पैसा रहेगा कि कोई भी ये गिन भी नहीं पाएगा, मतलब इतना ज़्यादा पैसा ही कमाएगा। और आप ये देखिए कि किस तरह से एम का साइन भी बनता है और एम के साइन के साथ साथ एक यहाँ पे जैसे कि वो जो बो एंड एरो होते हैं तो एक बो भी बनता है। आप ये देखिए बो बन गया, बो बनने से तो समझिए कि इसकी विजय हो गई। तो ये तरीका है एक फेक पामिस्ट्री रीडिंग देने का। अब मैं आपको समझाऊंगा कि जो रियल में पामिस्ट्री रीडिंग है वो किस तरह से दी जाती है। तो इनका जो हाथ है, अगर हम इनके हाथ को देखते हैं तो जो सबसे अच्छा जो इनके हाथ पे साइन है वो है यहाँ पे जो बुध का इलाका है। अब बुध का इलाका इंटेलिजेंस का इलाका होता है, कैलकुलेशंस का इलाका होता है, कम्युनिकेशन का इलाका होता है। और जब भी बुध के इलाके पे या तो बहुत कम रेखाएं हों, एक भी रेखा नहीं हो, उसको भी अच्छा साइन माना जाता है। और अगर रेखा हो तो अच्छी डीप एंड क्लियर रेखा होनी चाहिए। डीप एंड क्लियर रेखा होएगी तो आप समझिए कि उसका मतलब ये निकलता है कि व्यक्ति अपने हुनर पे काम कर रहा है। जब व्यक्ति अपने हुनर पे काम करेगा तो ऑटोमेटिकली वो व्यक्ति सक्सेसफुल हो जाएगा। लोग जब अपना पामिस्ट्री में अपना हाथ दिखाने के लिए आते हैं तो ये बेसिकली वो जानना चाहते हैं क्या वो लकी रहेंगे। अब क्या लक ही सब चीज़ें बेसिकली क्या सक्सेस दिलवाता है? लक के अलावा भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो व्यक्ति को सक्सेस दिलवाती हैं। हम ये देखते हैं कि व्यक्ति में क्या हुनर है या नहीं है, कैलकुलेशंस वो अच्छी कर सकता है या नहीं कर सकता है, जब वो बोलता है तो वो कितने इफ़ेक्टिवली बोल पाता है, कितनी प्रिसाइशन वे में बोल पाता है, कितने प्रिसाइज वे में बोलेगा। तो जितना व्यक्ति प्रिसाइज वे में बोलेगा उतने चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं सक्सेस होने के। तो ये तो हुआ इस चीज़ को देखते हुए, लेकिन इस हाथ में कुछ नेगेटिव साइन भी हैं। अब नेगेटिव साइन आप ये देखिए कि दिमाग की रेखा ये 35 से पहले की है और ये 35 के बाद की है। 35 से पहले आप ये देखिए कि रेखा थोड़ी सी अनक्लियर है।
थर्टी थ्री की एज से पहले पहले अनक्लियर है। और जब ये important portion of the life में अनक्लियर रहती है दिमाग की रेखा, तो कहीं ना कहीं ये व्यक्ति की मेंटल डिस्टर्बेंसेस बता सकती हैं। या तो व्यक्ति अपने आप को एकाग्र नहीं कर पाता है अपने काम को लेके, या व्यक्ति में कहीं ना कहीं डिप्रेसिव टेंडेंसीज हो जाती हैं, या व्यक्ति का पेट के डिस्टर्बेंसेस हो जाती हैं। ये सेंटर ऑफ द पाम है, approximately centre of the palm है। तो centre of the palm, palm का मतलब होता है सेंटर ऑफ द बॉडी है, और सेंटर ऑफ द बॉडी आपका स्टमक का इलाका होता है जो सेंटर ऑफ द बॉडी है, तो वहाँ पे उसका इफेक्ट प्रभाव आता है। डिप्रेशन मैंने इस वजह से कहा कि जब ये आइलैंड लाइक फॉर्मेशन जो आपको दिखाई देती है, आ, तो आइलैंड का मतलब होता है कि डिप्रेसिव टेंडेंसीज, और ये शनि के इलाके के नीचे है, तो इस, इस रूप में ये देखा जाता है। तो आपने नोटिस किया होगा कि रीडिंग में कितना वेरिएशन है। एक तरफ तो हम बस बिना किसी, आ, बिना किसी रीज़न के साथ हम कहना शुरू कर देते हैं कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन हमें एक बेसिकली एक रीज़न देना चाहिए to arrive at the conclusion. बिना रीज़न दिए हुए आप किसी की भी बात पे यकीन मत करिए, और इतनी बिलीवेबल बात होनी चाहिए कि जिससे आप सिंपल, अगर आप palmistry नहीं भी जानते हैं तो आपको समझ में आ जानी चाहिए। धन्यवाद इस वीडियो को वॉच करने के लिए। और आपने मेरा सजेशन है कि ये थोड़ा सा आप ये स्लाइड शो देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, होता है Palm Reading में। पैसे की रेखा सब जानना चाहते हैं। पैसे की रेखा हम किसी भी इलाके पे देख सकते हैं, ना कि केवल पैसे की रेखा पे ही देखते हैं। चाहे दिल की हो, दिमाग की हो, सूर्य रेखा हो, बुध की रेखा हो, हर जगह से पैसा दिखाई देता है। मेन क्वेश्चन आपके पैसे के ही होते हैं। और एक संत ने कहा है कि आपको अपना हाथ दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको आपका भविष्य मालूम है। प्रेजेंट क्या है? प्रेजेंट वो है जो पास्ट में आपने किया है, और आपका फ्यूचर कैसा होगा जो आप प्रेजेंट में कर रहे हैं। यही बेसिकली मेन क्रक्स है। अगर आपको palmistry की रीडिंग मुझसे चाहिए तो मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे ईमेल कर सकते हैं। ये मेरे फ़ोन नंबर एंड ईमेल हैं जो आपको इस समय पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। धन्यवाद, बाय एंड टेक केयर।